आज मैं आपको छटा बाब पढ़ाऊंगी हमारा इलाका ये मेरा घर है यहां मैं अपने घरवारों के साथ रहता हूँ हमारा महला घर कई तरह के होते हैं पुक्ता घर, कच्चा घर, जौंपडी, फ्लैट हमारे घर के करीब रहने वाले लोग हमारे पडोसी कहलाते हैं हमारे पडोसी बहुत अच्छे हैं वो खुशी और खम में एक दूसरे का साथ देते हैं जब हमारे घर के करीब ही मार्कीत है जिसमें बहुत सी दुकाने हैं करीब ही खेल का मैदान है जहां हम शाम के वक्त केलने जाते हैं जहां कई खांदान मिलकर रहते हूं उसे महला कहते हैं अब यहां पर सारा का महला दिखाया हुआ है सारा के महले में आप देख सकते हैं स्कूल है, मस्जद है, पार्क है और सारा का घर है, रोड है ये सारी चीज़ें मिलकर महला बना रही है प्यारे बच्चो क्या आप इस नक्षे में सारा के महले में मुझूद दो एहम अमारतों के नाम बता सकते हैं अपने महले में मुझूद एहम अमारतों की निशान दही करें अब जब हम सारा के महले की बात करें तो यहाँ पर स्कूल और मस्जद दो एहम अमारते हैं इसी तरह आपके महले में कौन सी एहम अमारते हैं वो आप जरूर बताएंगे इसके सारी अपने फ्रोस के बारे में बताएं कि आपके फ्रोस में कौन कौन सी एहम चीज़े हैं यानि कि आपके घर के साथ क्या है आपके घर के साथ मस्जद है कोई दुकान है या पिर किसी और का घर है दराखत है पार्क है जो भी है वो सब बच्चे अपना अपना बताए अब यहां पर जो हमारे पास सरगर्मी है इसमें सही काम के सामने टिक का निशान लगाना है घर का खुड़ा किर्केट पूरे दान में डालना अपने घर, गली और महले को साफ रखना घरों की दिवारों पर लिखना गंदा पाने गली या सड़क पर जमा होने देना अब यह चार चीज़े हैं इसमें घर का खुड़ा किर्केट पूरे दान में डालना अच्छी बात है ठीक है यह सही काम है अपने घर, गली और महले को साफ रखना भी सही काम है लेकिन घरों की दिवारों पर लिखना और गंदा पानी गली या सड़क पर जमा कहोने देना यह सही काम नहीं है इसलिए इस पर टिक नहीं लगाएंगे उसके बाद हमारे पास यहां पर घर की तस्वीर को इस नाम के साथ मिलाएं अब यहां पर आपने बताना है कच्चा घर कौन सा है फ्लैट कौन सा है जोंपड़ी कौन सी है और फुक्ता घर कौन सा है ठीक है अब ये वो है जो मैं आपको पहले बता चुक vibes इस तस्वीर में आप अगर देखें कच्छा घर कौन सा है तो ये हमारे पास तक्छा घर है ठीक है और फलैट ये हमारे पास फलैट है ये जो उपर है ये हमारे पास जोंपड़ी है यह जौंपड़ी को इसके साथ मिला देंगे यह हमारे पास जौंपड़ी है और यह हमारे पास फ्लैट है और यह कच्छा घर है इसी तरह जो उपर है वो पक्का घर है इस तरह आपने अपनी बुक्स पर सारा इनको मिला देना है उसके बाद हमारे पास नेक्स यूनिट आ जाता है वो हम जो है नेक्स वीडियो में शुरू करेंगे और उसको मुकमल भी कर लेंगे फिलाल आप अपने अपनी बुक्स पर जो है कच्छा घर नमबर वन पे है और तस्वीर में कच्छा घर नमबर टू पे है जिस तरह पहले मैंने बताया था ना आप यहां पर इस तरह से भी कर सकते हैं इस तरह आपको आसानी होगी उसके बाद जौंपड़ी ठीक है इदर से फ्लैट यह रहा फ्लैट दूसरे नमबर पर यहां पर फ्लैट रहा यहां पर ठीक है इसी तरह जो नेक्स्ट वान हमारे पास जौंपड़ी है तीसरे नमबर पर तो यहां पर आपने आकर लिख देना है तीन इस तरह करके आप इंको मार्क कर सकते हैं तो यह हमारी आज की सरगर्मी मुकमल हो गई यहां तक कोई सवाल हो तो पूछ लें आला हाफिस